नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। कल दो कंपनियों के रिजल्ट्स आने थे बड़े नामों में, एक टीसीएस जिसके बारे में सबने बात करी, हमने भी बात करी, और दूसरी हमारी favourite Anand Rathi wealth management, जिसके बारे में मैंने अभी तक रिजल्ट डिस्कस नहीं करे हैं, लेकिन इस वीडियो में आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं। देखिए, आनंद राठी वेल्थ मैनेजमेंट के साथ मैंने लिखा हमारी फेवरेट, इसका ये मतलब नहीं है कि टीसीएस हमारा फेवरेट नहीं है। मेरी एक थीम है जिसपे मैं काफी बुलिश हूं और मैंने आप सभी के बाद, आप सभी के साथ काफी बार डिस्कस भी किया है, और वो थीम है स्टॉक मार्केट के सर्विस प्रोवाइडर्स की। स्टॉक मार्केट में काम करने के लिए हमें जितनी मदद चाहिए होती है अलग-अलग फील्ड में, जो भी वो मदद कर रहा है वो कंपनियां मेरे रडार पे रहती हैं। एक इंडस्ट्री ऐसी है जिसमें कंपटीशन हद से ज्यादा है और वो इंडस्ट्री है ब्रोकिंग। अब देखो, आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूं कि कंटिन्यू ब्रोकर्स आए दिन पैदा हो रहे हैं, कोई नया ब्रोकर आ जाता है, कोई नया ब्रोकर, और ये सेबी के सारे के सारे कंप्लायंसेस को मैच नहीं कर पाते हैं। साल भर, डेढ़ साल भर, दो साल बाद बंद हो जाते हैं। तो ऐसी जगह अपना Demate Account खोल के कोई फायदा नहीं है। तो Demate Account कहाँ खोलना है वो भी सोच समझ कर ही खोलिएगा। बट यहां मैं आप सभी के साथ Demate Account कहाँ खोलना है इसके बारे में बात नहीं करने आया हूं। मैं आप सभी के साथ ये बात करने आया हूं कि वो फील्ड काफी कॉम्पिटिटिव है। अब स्टॉक मार्केट में भी ब्रोकिंग इंडस्ट्रीज से काफी सारी कंपनियां लिस्टेड हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जेएम फाइनेंशियल है, मोतीलाल ओसवाल है, आपका आईआईएफएल है, एडलवाइज है, और भी बहुत सारी हैं, मैं नाम भी नहीं बोल पाऊंगा, इतनी सारी कंपनियां होंगी। ठीक है, शेयर इंडिया सिक्योरिटीज है जो मेरे को पसंद भी आता है, मैंने डिस्कस भी किया हुआ है। एंजल वन है जो मेरे को पसंद आता है। तो ब्रोकिंग इंडस्ट्री में बहुत कंपटीशन है, तो वहां पे आप अपनी रिसर्च कर लो, सोच लो, समझ लो कहां पैसा लगाना है। लेकिन बाकी की जगह रिसर्च करने की जरूरत ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, हम शेयर खरीदते हैं, डीमेट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, डेपोजिटरी एक ही है सीडीएसएल। हाँ, बहुत सारे जो समझदार लोग कहेंगे एनएसडीएल भी है भाई, एनएसडीएल इनएक्टिव मार्केट में ज्यादा है, एक्टिव में कम है। और दूसरी बात, शेयर बाजार में तो अभी शेयर भी लिस्टेड नहीं है, तो शेयर बाजार में शेयर जब लिस्ट हो जाएगा ना तो भी सीडीएसएल ही हमारी पिक होनी चाहिए, क्योंकि वो एक्टिव मामले में 72% का मार्केट शेयर लेके बैठी है। दूसरा, जब भी हम शेयर्स को खरीदते हैं, बेचते हैं, तो हमारे पास दो ही एक्सचेंज हैं, एनएससी, बीएसई। बीएसई का शेयर लिस्टेड है, खरीद के बैठे रहो आराम से, फ्रेश एंट्री नहीं, मैं बता रहा हूं, ये एक थीम समझा रहा हूं। एनएससी का शेयर जब आ जाएगा तो एनएससी प्रेफर्ड पिक हो जाएगी। तीसरी हमारी जो थीम इससे रिलेटेड है वो है आपका म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड में एएमसीज तो बहुत सारी हैं, यूटीआई है, एचडीएफसी है, निपॉन है, आदित्य बिरला है, ना जाने कितनी है। अपना किसी पे कोई भी व्यू नहीं है, अपना व्यू है इन सब की ट्रांसफर एजेंसी पे, वो एक ही है कैम्स, तो वो मोनोपोली है। अब आता हूं मैं अगले सेगमेंट पे, वेल्थ मैनेजमेंट वाली कंपनियां। इस सेगमेंट में तीन कंपनियां बाजार में है मोटा मोटी, जिसमें से एक आनंद राठी वेल्थ मैनेजमेंट है जो मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो इनका म्यूचुअल फंड का एयूएम लास्ट क्वार्टर मेरे को याद है, कंपनी के मैनेजमेंट से मैं सुन रहा था इंटरव्यू में, तो उन्होंने कहा हमारा पचपन हजार करोड़ है और एक क्वार्टरली पांच से सात हजार करोड़ बढ़ता है। और ये ना साइकिल है, कंपाउंडिंग की रफ्तार से बढ़ता है, क्योंकि मार्केट ऊपर जाएगा, एयूएम ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगा, प्लस लोगों की सिप आ रही होगी तो ऊपर जाएगा।
तो पचपन हजार करोड़ हो गया, यानी कि एक अच्छा खासा बेस क्रिएट हो चुका है। अब ये नहीं रुकने वाला, अब ये नहीं रुकने वाला। तो एक तो ये मेरे को बढ़िया लगती है। दूसरा आपका नुवामा वेल्थ मैनेजमेंट का शेयर भी है। तीसरा आपका I I F L one wealth management भी है। तो ये सारी तीनों स्टॉक जो हैं ये काफी अच्छे लगते हैं। अब वैल्यूएशन किसके अच्छे हैं, कौन सा कंफर्ट दे रहा है, वो आप रिसर्च कीजिए खरीदने से पहले, ठीक है। ये पूरी थीम मैंने आपको एक बार फिर समझा दी है। अब मैं रिजल्ट्स पे आ जाऊं आनंद राठी वेल्थ मैनेजमेंट के, तो नंबर इस बार जो है वो मिले जुले हैं, कुछ खास तंगड़े नहीं है। शेयर लाइफ आई पे ट्रेड कर रहा है ढाई परसेंट ऊपर, चार हजार के ऊपर निकल गया ये शेयर। सात सौ रुपये पे स्टॉक का आईपीओ I think बाजार में उतरा था ये share. Stand alone net profit company का तैंतालीस करोड़ से बढ़कर पचपन करोड़ का आया है साल दर साल, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर सत्तावन करोड़ से घटकर साढ़े पचपन करोड़ का रह गया है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट घटा है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़कर आया है। रेवेन्यू देखें तो 137 करोड़ से बढ़कर 177 करोड़ का हो गया है साल दर साल, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर 175 करोड़ से बढ़कर 177 करोड़ का हो गया है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हल्की सी ही बढ़त है, रेवेन्यू में भी कुछ खास नहीं है। कंपनी ने साथ ही साथ फाइनल डिविडेंड भी दिया है अपने इन्वेस्टर्स को नौ रुपए प्रति शेयर का, जो कि मैं अच्छा ही मानूंगा। तो ओवरऑल नेट नेट रिजल्ट तो मिले जुले हैं। मुझे लगता है हल्का फुल्का शेयर टूट भी सकता है, क्योंकि आपका शेयर बहुत हाई पे है और आपके profit quarter on quarter base पे घटकर आया है, तो शायद थोड़ा नेगेटिव रिएक्शन आ जाए। बट ये स्टॉक बाय ऑन डिप्स वाला है, बट बाय ऑन डिप्स कहाँ पे? अब देखो आप <clears throat> 800 वाला 4125 हो गया है, चौहत्तर के पी पे है। मेरा मानना है ये स्टॉक अराउंड 50, 55 के पी पे मिले, यानी कि 2500 2600 के करीब मिले, तो मैं इंटरेस्टेड हूँ। अभी फिलहाल के लिए तो नहीं हूँ, वन साइड काफ़ी बड़ी रैली हो गई है, रैली में हम लोग हाथ नहीं लगाते हैं ज़्यादा। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक डिटेल वीडियो थी आनंद राठी के रिजल्ट्स के ऊपर, पूरी थीम के ऊपर। होप आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.